नमस्कार दोस्तों, अब हम बात करेंगे एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ की। कल हमने देखा कि स्पाइसेस के अंदर अगेन तेज़ी देखने को मिली। निर्यात मांग बढ़ने की वजह से स्पाइसेस के अंदर तेज़ी देखने को मिल रही है। जीरा, टर्मरिक, कोरिएंडर सभी के अंदर लोअर लेवल से रिकवरी देखने को मिली। एक्सपेक्टेड है आज भी मसालों के अंदर तेज़ी का ट्रेंड देखने को मिल सकता है। जीरा में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट चौदह हज़ार पाँच सौ, रेजिस्टेंस पंद्रह हज़ार दो सौ। टर्मरिक में सपोर्ट आठ हज़ार अस्सी, रेजिस्टेंस आठ हज़ार तीन सौ सत्तर। कोरिएंडर में सपोर्ट सात हज़ार तीस, रेजिस्टेंस सात हज़ार दो सौ सत्तर। स्पाइसेस में ट्रेंड पॉजिटिव रह सकता है, तो यहाँ खरीदारी का ट्रेंड बनाया जा सकता है। वहीं अगर हम एडिबल ऑयल्स की बात करें तो कल एडिबल ऑयल्स में रिकवरी देखने को मिली। लोअर सप्लाईज होने की वजह से सभी खाद्य तेलों में तेज़ी का ट्रेंड देखने को मिला। एक्सपेक्टेड है सोयाबीन रिफाइंड के अंदर आज भी ट्रेंड पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। सोयाबीन में सपोर्ट पाँच हज़ार पाँच सौ, रेजिस्टेंस पाँच हज़ार सात सौ चालीस। रिफाइंड सोया सपोर्ट बारह सौ तिरासी, रेजिस्टेंस तेरह सौ ग्यारह। वहीं अगर हम सरसों की बात करें तो सरसों के अंदर भारत के अंदर सप्लाई बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। नई क्रॉप की आवक की वजह से भावों में आने वाले दिनों में गिरावट देखने को मिल सकती है। पंजाब राजस्थान में आवक बढ़ती हुई दिखाई दी है। सरसों में सपोर्ट पाँच हज़ार छः सौ चालीस, रेजिस्टेंस पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी। एक्सपेक्टेड है यहाँ पर हायर लेवल पर बिकवाली देखने को मिल सकती है। वहीं अगर हम ग्वारसीड ग्वारगम की बात करें तो यहाँ पर हमने डाउन ट्रेंड बनते हुए देखा है। आवक बढ़ने की वजह से भाव नीचे आते हुए दिखाई दिए हैं। ग्वारगम में सपोर्ट पाँच हज़ार आठ सौ, रेजिस्टेंस छः हज़ार दस। ग्वारसीड में सपोर्ट तीन हज़ार छः सौ सत्तर, रेजिस्टेंस तीन हज़ार आठ सौ साठ। वहीं अगर चने की बात करें तो चने में नई क्रॉप की आवक स्टार्ट हुई है, जिसकी वजह से भावों में प्रेशर देखने को मिल रहा है और आगे जैसे जैसे आवक बढ़ेगी तो भाव नरम होते हुए दिखाई देंगे। चना में सपोर्ट चार हज़ार नौ सौ तीस, रेजिस्टेंस पाँच हज़ार एक सौ तीस। एक्सपेक्टेड है ग्वारसीड, ग्वारगम और चने के अंदर कुछ नरमी देखने को मिल सकती है, तो यहाँ पर बिकवाली का ट्रेड बना के चला जा सकता है। आशा करते हैं आपको इस जानकारी से फ़ायदा मिलेगा। धन्यवाद।